हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, जय हिंद। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं बहुत ही अच्छे और शानदार होंगे। मैं वेद प्रकाश स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Prakash classes Pilibhit में। साथियों, CTET दिसंबर 2022 से लेकर 7 फरवरी 2023 तक आपका जो एग्ज़ाम अभी कंडक्ट कराया गया था उसके रिगार्डिंग जो आंसर की थी वो आपकी जारी की जा चुकी है। बहुत से साथियों ने आंसर की के अनुसार अपने पेपर को मिला भी लिया होगा और उन्हें लगभग अनुमान भी लग गया होगा कि उनका स्कोर क्या जा रहा है, क्या नहीं जा रहा है। तो आंसर की मिलाने के बाद बहुत से क्वेश्चनों में विद्यार्थियों को डाउट था और कई छात्रों ने उसके संबंध में आपत्तियां भी दर्ज कराई थी और आपकी आपत्ति जो थी वो 14 से 17 फरवरी तक ली गई थी। आपत्ति दर्ज कराने का समय भी निकल चुका है। और अब बात आती है रिजल्ट की। तो कई सारे छात्र इस चीज़ को पूछ रहे थे कि सर इसका रिज़ल्ट कब आएगा और कब हमें जो है इसका रिज़ल्ट देखने को मिलेगा, क्योंकि CTET qualify करने के छात्र बहुत से शिक्षक भर्तियों में आवेदन कर सकते हैं, चाहे वो केंद्र स्तर की हो चाहे वो किसी भी राज्य स्तर की हो। ठीक है, तो रिज़ल्ट के बारे में बात करेंगे। देखिए, आपका जो रिज़ल्ट है इस समय जो बहुत ही ज़बरदस्त बिग अपडेट निकल के आ रही है वो ये है कि आपका जो रिज़ल्ट है संभवतः इसी सप्ताह में जारी कर दिया जाए। ठीक है, संभवतः इसी सप्ताह में आपका रिज़ल्ट जारी कर दिया जाए, यानी कि आज जो है वो 20 फरवरी है और आपका रिज़ल्ट जो है मुझे लग रहा है कि फरवरी के लास्ट तक, ठीक है, फरवरी के लास्ट तक आपको जो है रिज़ल्ट देखने को मिल सकता है। अगर हम पुराने रिकॉर्ड की बात करें, पुराना रिकॉर्ड क्या रहा है रिज़ल्ट का, तो CTET के रिज़ल्ट का जो पुराना लास्ट ईयर का जो रिकॉर्ड था, लास्ट ईयर का जो रिकॉर्ड था रिज़ल्ट का कि कब आया था रिज़ल्ट, तो लास्ट ईयर में जो डेट दे रहे थे वो दे रहे थे 9 मार्च। ठीक है, और समय पर आपका रिजल्ट भी जारी कर दिया गया था। लेकिन एक न्यूज़पेपर के माध्यम से बहुत ही ज़बरदस्त खबर मिल रही है कि आपका जो रिजल्ट है वो इसी ही सप्ताह यानी कि फरवरी के लास्ट तक ही जारी कर दिया जाएगा। अगर बाय the way ऐसा नहीं भी होता है तब भी आपका रिजल्ट मैं ये मानता हूँ कि जो है रिजल्ट आपका मार्च, बिल्कुल 5 मार्च तक, 5 मार्च 2023 तक तो जारी कर ही दिया जाएगा। ये बिल्कुल लास्ट डेट है, लेकिन आपका जो रिजल्ट है वो फरवरी के लास्ट तक आ जाएगा। ठीक है, इसके बाद मैं बात करूं कि नेक्स्ट जो CTET का एग्ज़ाम है वो कब होगा, नेक्स्ट एग्ज़ाम कब होगा CTET का। तो जो छात्र नेक्स्ट एग्ज़ाम के बारे में बात कर रहे थे, देखिए CTET अभी लास्ट ईयर से क्या हुआ है, जब से ये कोविड आया है तब से CTET का शेड्यूल थोड़ा सा गड़बड़ा गया और CTET जो है केवल एक वर्ष में एक बार ही हो पा रहा है। ठीक है, इससे पहले जो CTET था वो एक साल में दो बार कराया जाता था और संभवतः अब कोविड का प्रकोप लगभग समाप्त हो गया है, तो हो सकता है कि जो है CTET है वो अपने समय पे हो जाए। अगर इस बार CTET जो है दो बार कंडक्ट कराया जाता है 2023 में, अगर CTET दो बार होता है तो फिर होगा जाके ये सितंबर में। ठीक है, और अगर CTET का एग्ज़ाम सितंबर में होता है तो इसकी अपडेट आपके लिए जो है जून या जुलाई तक मिल जाएगी, ठीक है। अगर आपका जो एग्ज़ाम है वो सितंबर में करवाया जाता है तो इसकी अपडेट आपको जून या जुलाई तक मिल जाएगी। और अगर जून जुलाई तक आपको CTET की कोई भी अपडेट नहीं मिलती है तो आप ये मान के चलिए कि आपकी जो अपडेट है वो आपको सितंबर या अक्टूबर में मिलेगी जाके, और आपका एग्ज़ाम फिर से वही दिसंबर से जनवरी 2024 के मध्य कंडक्ट करवाया जाएगा। ये मान के चलिए। अगर आपको अपडेट जून से जुलाई तक मिल जाती है तो आपका जो एग्ज़ाम है वो सितंबर में हो जाएगा, और अगर आपको अपडेट सितंबर से अक्टूबर के बीच में मिलती है तो आपका जो एग्ज़ाम है वो दिसंबर जनवरी 2024 तक कराया जाएगा। जो साथी पहली बार चैनल पर आए हैं या चैनल को बार बार देख रहे हैं, उन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को लाइक या डिसलाइक, अगर आपको सही लगता है तो लाइक करिए, अगर चीज़ें गलत लगती हैं तो डिसलाइक करिए, लेकिन करिए ज़रूर, ठीक है। अपने साथियों तक शेयर करिए और जो साथी हमारे साथ CTET का प्रिपरेशन करना चाहते हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हमारे यहाँ जैसे ही CTET का नई अपडेट आएगी तो तुरंत स्टार्टिंग जो है वो तैयारी शुरू करवा दी जाएगी स्टार्टिंग से, बिल्कुल। और यही अपडेट थी आपके लिए। दूसरी चीज़ थी बोनस नंबर की, ये बहुत ज़रूरी अपडेट थी, ठीक है। बोनस मार्क्स, बच्चे पूछ रहे थे कि सर बोनस मार्क्स क्या मिलेंगे हमारे लिए। तो देखो भाई, मैंने देखा था कई सारी आंसर कीज़ में एक या दो प्रश्न लगभग थे, और ऐसा लास्ट ईयर भी हुआ था। तो आप मान के चलिए कि आपके लिए मैक्सिमम आपके लिए 2 नंबर का बोनस मिल सकता है, मैक्सिमम आपके 2 नंबर बढ़ सकते हैं, बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं आएगा, ठीक है। तो जो छात्र, नॉर्मलाइजेशन तो होता ही नहीं है CTET में, पिछली बार भी नहीं हुआ था, इस बार होगा नहीं होगा वो चीज़ें आगे की हैं, फ्यूचर की हैं, लेकिन अभी आप मान के चलिए कि बोनस नंबर के लिए आपको केवल 2 नंबर आपको मिल सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं मिलेगा। रिजल्ट की जो अपडेट थी मैंने आपको बताई दी, आपका रिजल्ट जो है फरवरी के लास्ट तक यानी कि इसी वीक में जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। अन्य कोई न्यूज आती है तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।